श्रीमान् वेङ्कटनाथार्यः कवितार्किककेसरी वेदान्ताचार्यवर्यो मे सन्निधत्तां सदा हृदि। आज हम सत्रहवां श्लोक देखने वाले हैं। ये श्लोक श्रेयस कामाः ऐसा शुरू होता है। पहले श्लोक सुनिए। श्रेयस्कामाः कमलनिलये चित्रमाम्नाय वाचां चूडापीडं तव पदयुगं चेतसा धारयन्तः छत्रच्छाया सुभगशिरसः चामरस्मेरपार्श्वाः श्लाघाशब्दश्रवणमुदिताः स्रग्विणः सञ्चरन्ति। श्रेयस्कामाः कमलनिलये चित्रम् आम्नायवाचां चूडापीडं तव पदयुगं चेतसा धारयन्तः छत्रच्छाया सुभगशिरसः चामरस्मेरपार्श्वाः श्लाघाशब्दश्रवणमुदिताः स्रग्विणः संचरन्ति। लक्ष्मी जी की कृपा हमें अत्यंत ऊंचा स्थान प्राप्त करने में मदद करेगी। लक्ष्मी जी की कृपा इस प्रकार की है, ऐसा बताने के लिए ये श्लोक प्रवृत्त है। किस प्रकार की परिस्थिति को पहुंचाएगी उसे उत्तरार्ध में दो पाद में वर्णन करते हैं। पूर्वार्ध के दो पाद से जो इस प्रकार की लक्ष्मी जी की दिव्य चरणारविंद को अपने हृदय में धारण करते हैं वे लोग, ऐसा आगे का संबंध है। अर्थात श्रेयस कामाः, जो श्रेयस की कामना करते हैं, अर्थात दुनिया में प्रेयस और श्रेयस ऐसा दो चीज हैं। प्रेयस यानी इस दुनिया में हम लोगों की जो चाहत है उसको प्रेयस शब्द से कहते हैं, और आमुष्मिक अर्थात मोक्ष की इच्छा को श्रेयस शब्द से कहते हैं। वस्तुतः जो श्रेयस कामाः भवन्ति, यानी जो श्रेयस की कामना करते हैं, प्रेयस की कामना नहीं करते हैं, क्योंकि मंद बुद्धि वाले लोग प्रेयस की कामना करते हैं, श्रेयस की कामना ऊंचे लोग करते हैं, ऐसा स्वयं उपनिषद कहती है एक जगह पर। श्रेयश्च प्रेयश्च मनुष्य में तत्तौ संपरीत्य विविनक्ति धीरः।
श्रेयो धीरो अभिप्रयसो वृणीत, वृणीते, प्रेयो मंदो योगक्षेमाद् वृणीते, ऐसा ये श्रुति वाक्य है, कठोपनिषद है। श्रेयस और प्रेयस दोनों में जो वस्तुतः आध्यात्मिक चिंतन करते करते कर्मयोगादि का अनुष्ठान करके उसके जरिए ज्ञान योग की अ, अ, सिद्धि पाकर और उसके जरिए भक्ति योग भी प्राप्त करके जो भगवत साक्षात्कार तक पहुंचते हैं आत्म साक्षात्कार के जरिए, उन वे लोग मोक्ष, मोक्ष प्राप्त, प्राप्ति करते हैं। उसी को श्रेयस शब्द से भी कहते हैं। ऐसे श्रेयस कामाहा हे कमल निलये, हे कमल अर्थात कमल कुसुम को अपने वासस्थान बनाकर रहने वाली हे लक्ष्मी जी कमल निलये, श्रेयस कामाहा श्रेयस कामनावान जो लोग हैं, आम्नाय वाचाम चूड़ापीडम चित्रम चित्रम आश्चर्य चकित करने वाला अत्यद्भुत, ये किसका विशेषण है? चित्रम तव पदयुगम, उसमें विशेषण। और वो च-, आपका जो दिव्य चरणारविंद है वो आश्चर्यजनक है। और इतना ही नहीं, आम्नाय वाचाम चूड़ापीडम, वेदवाणियों, वेदवाणी के लिए अपने शिरोभूषण बनने वाला है। वेदवाणियां अर्थात वेद के शिरोभूषण बनने वाली आपके दिव्य चरणारविंद, अर्थात दिव्य चरणारविंद का वर्णन, लक्ष्मी जी का दिव्य चरणारविंद का वर्णन श्रुति कहती है। इसलिए श्रुति अपने उपनिषद भाग से अर्थात एवं श्री सूक्त भाग से लक्ष्मी जी की दिव्य चरणारविंद को धारण करती है। ये भावना से आम्नाय वाचाम चूड़ापीडम, आम्नाय वाणी का भी अपने सिर को स्थान बनाने वाली, सिर को भगवान भगवती लक्ष्मी जी का पादारविंद का स्थान बना दिया है वेदवाणी अपने सिर को, अर्थात चूड़ापीडम तव पदयुगम, अर्थात आम्नाय वाचाम चूड़ापीडम तव पदयुगम चेतसा धारयन्तः श्रेयस्कामाः, सदा के लिए श्रेयस कामना के कामना करने वाले लोग क्या करते हैं? लक्ष्मी जी की दिव्य चरणारविंद जो आश्चर्यजनक मात्र नहीं है और वेदवाणियों का शिरोभूषण हो रहा है, उसको जो धारण करते हैं सदा के लिए अपने हृदय में, वे लोग किस प्रकार का फल पाते हैं वो आगे का दो लाइन में वर्णन है। छत्र छाया सुभग शिरसः, और उनके सिर में छत्र की छाया बनती है, अर्थात सदा के लिए छत्र उसके सिर के ऊपर छत्र धारण होता है। अर्थात मोक्ष में जाने वालों को वहां शतम चामर हस्ताः शतम माला हस्ताः, ऐसा उनको वहां बहुत बड़ा बड़ा बड़े बड़े रूप से स्वागत सत्क्रियाएं होते हैं। मोक्ष में जाने वाला एक चेतन को वो वहाँ एक बहुत बड़ा त्योहार माना जाता है, जैसे हम अपने रामानुज संप्रदाय में वैकुंठोत्सव शब्द से बोलकर मनाते हैं। वो वैकुंठ में उत्सव होता है, एक चेतन मोक्ष पाता है तो वो वैकुंठोत्सव में छत्र छाया सुभग शिरसः, इनके छत्र मोक्ष में जाने वाला जो श्रेयस कामनावान व्यक्ति है वो जैसे लक्ष्मी जी की दिव्य चरणारविंद को सदा के लिए अपने हृदय में धारण करेगा, वो उसको वहां स्वागत मिलते वक्त वो किस प्रकार का वर्णन है उसी प्रकार का वर्णन इसको फल के रूप से मिलता है। ऐसा कहते हैं छत्र छाया सुभग शिरसः, जिन जिनके सिर के ऊपर छत्र की छाया हो जाती है। जैसे राजा लोग महाराजा लोग इधर रहते हैं, वैसे वहां इस एक व्यक्ति दिव्य स्थान पर पहुंचने वाला महाराज से कम नहीं है वहां के लोगों को। इसलिए छत्र छाया सुभग शिरसः, दोनों बाजू में चामर स्मेर पार्श्वाह, और चामर अर्थात उनकी सेवा करने के लिए चा, शतम चामर हस्ताः, सौ लोग चामर को लेकर आते हैं, अर्थात वो भी कैंकर्य को मिलता है। अर्थात दोनों बाजू में स्मेर पार्श्व, पार्श्व में, पार्श्व यानी बाजू में, आजू बाजू में, अगल बगल में चामर को अर्थात चमरी जो मृग है उसका बाल जो है उससे निर्मित एक चामर जिसे कहते हैं, उससे व्यजन कैंकर्य करते हुए अर्थात उसे दोनों बाजू हिलाते हुए आएंगे और वो भी हंसते हुए रहेंगे, हंसमुख रहेंगे। शतम चामर हस्ताः शतम माला हस्ताः के लिए आगे कहते हैं श्लाघा शब्द श्रवण मुदिता स्रग्विणः, और वो सब माला धारण कर लेंगे। अर्थात मोक्ष में जाने वाले लोग जो श्रेयस कामाः, जो जो लक्ष्मी जी के दिव्य चरणारविंद को हृदय में धारण किए हैं, जो चरणारविंद आश्चर्यजनक मात्र नहीं है और वेद वाणी वा, वाणी जिनके अपने सिर से जिनकी चरणारविंद को अपने सिर पर वहन करती है, ऐसे दिव्य चरणारविंद को हृदय में रखने वाले लोग छत्र छाया सुभग शिरसः भवन्ति, ऐसे हो जाते हैं। चामरस मेरा पार्श्वाहा हो जाते हैं। श्लाघा शब्द श्रवण मुदिताः, जयघोष होता है दोनों बाजू, जय हो जय हो, एक मुक्तात्मा के लिए जय हो, ऐसा बोलते हैं। अर्थात श्लाघा शब्द श्रवण मुदिताः स्रग्विणः, माला उनको पहनाया जाता है, ऐसे संचरंती, वैकुंठ क्षेत्र में संचार करते हैं, ऐसा वर्णन इस श्लोक में किया गया है। अर्थात लक्ष्मी जी की, लक्ष्मी जी का ध्यान करने वालों को फल, जितना मीठा फल वैकुंठ प्राप्ति होती है, उस वैकुंठ प्राप्ति का वर्णन उपनिषदों में जिस प्रकार मिलता है उसी प्रकार का वर्णन इधर भी करते हुए वेदांत देशिक जी हमें और वेदांत सार को इधर कह दिए हैं। श्रेयस्कामाः कमलनिलये चित्रमाम्नाय वाचां चूडापीडं तव पदयुगं चेतसा धारयन्तः छत्रच्छाया सुभगशिरसः चामरस्मेरपार्श्वाः श्लाघा शब्दश्रवणमुदिताः स्रग्विणः सञ्चरन्ति। कवितार्किकसिंहाय कल्याणगुणशालिनि श्रीमते वेङ्कटेशाय वेदान्तगुरवे नमः।